आ जाओ मैदान में फिर इसी बात पे लगाओ 79 क्वेश्चन। सीबीएसई ने 2020 में ये क्वेश्चन पूछा था, पीवाईक्यू है, उड़ा दो इस पीवाईक्यू को। आपसे कह रखा प्रूफ करके दिखा दो, तीन नंबर का क्वेश्चन आया था कि लेफ्ट हैंड साइड जो है वो राइट हैंड साइड के इक्वल है। लेफ्ट हैंड साइड में पूरा दे रखा है एक्सप्रेशन और राइट हैंड साइड में दे रखा। तो भाई सोल्व करने के लिए आपको टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड करना पड़ेगा। लिख लो टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड। जब आप लेफ्ट हैंड साइड लेंगे तो क्या है यहाँ पर, साइन की power four theta minus cos की पावर फोर थीटा और साथ में प्लस का वन दे रखा है, ये हो गया। और बाहर है कोसेक स्क्वायर थीटा, ठीक है। अब देखो आपको मैंने एक चीज़ सिखा रखी है, अभी मैंने एक लेक्चर भी डाला था, उसमें मैंने आपको एक चीज़ बताई थी कि A square minus B square क्या होता, एक बार ऐड कर दो और एक बार सब्ट्रैक्ट कर दो, मल्टीप्लाई कर दो फिर। तो कहीं ना कहीं अगर डिफरेंस ऑफ टू स्क्वायर है तो एक बार ऐड कर सकते हैं, एक बार सब्ट्रैक्ट। तो मैं इसको डिफरेंस ऑफ टू स्क्वायर की तरह बना दूं, बिल्कुल बना सकता हूं। देखो ये ए ये बना दिया और ये आ गया कोसेक स्क्वायर थीटा। ये ए स्क्वायर है माइनस बी स्क्वायर, तो एक बार आप ऐड कर दोगे और एक बार आप सब्ट्रैक्ट कर दोगे, हो गया ये। अब आपको एक आइडेंटिटी मैंने बहुत अच्छे से और तमीज़ के साथ सिखाई थी। क्या सिखाया था कि sine square theta plus cos square theta की वैल्यू वन होती है। तो sine square theta plus plus cos square theta ये आ गया, इसकी वैल्यू वन। वन की मल्टीप्लाई इस ब्रैकेट के साथ करूंगा तो ये ब्रैकेट ही रह जाएगी। क्या रह जाएगी ये, ऐसे sine square theta minus cos square theta plus का वन और बाहर है कोसेक स्क्वायर थीटा। अब आप एक चीज़ और देखो, इसको मैं ऐसे रहने देता हूँ, साइन स्क्वायर थीटा वन को पहले लिख देता हूँ और बाद में कोस को लिख दूँ, बिल्कुल लिख सकते हैं। और ये है cosec square theta. One minus cos square theta किसके बराबर होता, देखो यहीं से देख लो आप, अगर साइन स्क्वायर थीटा निकालोगे तो ये हो जाएगा one minus cos square theta. तो कहीं ना कहीं one minus cos square theta की जगह आप साइन स्क्वायर थीटा रख सकते हो। तो यहाँ पर हो जाएगा साइन स्क्वायर थीटा, इस पूरे की जगह आप लगा सकते हो अगेन साइन स्क्वायर थीटा और बाहर है cosec square theta. Sine square theta plus sine square theta ये हो जाएगा टू साइन स्क्वायर थीटा। और कहीं ना कहीं कोसेक स्क्वायर थीटा, कोसेक जो होता है जल्दी से बताएंगे, कोसेक जो होता है वो साइन का उल्टा होता है। तो कहीं ना कहीं कोसेक थीटा है तो मैं कह सकता हूँ वन अपॉन साइन थीटा। तो कोसेक स्क्वायर थीटा की जगह हो जाएगा one upon Sine square theta. देखो साइन स्क्वायर थीटा से साइन स्क्वायर थीटा एक बार कट जाएगा तो वैल्यू रह जाएगी टू, और यही था राइट हैंड साइड में लाना हमें। तो left hand side right hand side के इक्वल आ गए। तीन नंबर का क्वेश्चन आपने चुटकियों में उड़ा दिया। ऐसे ही मैं आपको सारे क्वेश्चंस उड़वा दूंगा। बने रहो साथ में, सपोर्टिव नेचर के रहो। दूसरे की मदद करोगे तो आपकी भी कोई मदद करेगा।